हेलो, आप सभी को नमस्ते। और यहाँ पे मैंने सिंघाड़े के आटा और केले को यूज़ करके एक पुआ बनाया था। तो इसे आप चाहे पुआ कह लीजिए, मीठे की रेसिपी कह लीजिए या मीठा चीला कह दीजिए, बहुत ही टेस्टी बना था। और सिंघाड़े का आटा आप कैसे भी यूज कीजिए, बहुत ही टेस्टी बनता है, बहुत टेस्टी लगता है। तो इसे आप व्रत में भी खा सकते हैं या ऐसे भी आपका मीठा खाने का मन हो तो भी आप इसे बना सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो अगर आप लोग को ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, साथ ही शेयर कीजिएगा और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलते हैं बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने दो केला लिया है और यहाँ पे मैंने थोड़े से ड्राई फ्रूट्स को पीस लिया है। तो ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो डालें या फिर ना डालें। अब यहाँ पे जिसमें मैंने ड्राई फ्रूट्स पीसा था उसी जार में मैं यहाँ केले को छील के इसे तोड़ के इसमें डाल लूँगी। अब इसमें मैं पाँच से छः चम्मच चीनी डाल रही हूँ और इसमें थोड़ा सा दूध डाल के इसे अच्छे से पीस लेना है। तो ये देखिए ये पिस चुका है। अब यहाँ मैंने एक गहरा बर्तन लिया है और छोटी कच्ची से जो है मैंने तीन करछुल जो है सिंघाड़े का आटा लिया है। अब ये जो मैंने बैटर पीसा है इसको डाल के अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो कहीं कहीं केला जो है गुठली जैसा है तो उसको मैं कच्छू से ही मिक्स कर ले रही हूँ। तो ये देखिए ये गुठली जैसा दिख रहा है, तो मैं इस कच्छू से ही जो है इसको दबा के और इसमें मैश कर ले रही हूँ। अब उसके बाद ऊपर से अगर ये गाढ़ा लगेगा तो इसमें थोड़ा सा ऊपर से दूध डाल के इसका एक अच्छा बैटर तैयार कर लेना है। तो मैं यहाँ ऊपर से दूध डाल रही हूँ और इसे ज़्यादा पतला नहीं रखना है, ये थोड़ा गाढ़ा ही रहेगा तो ही बहुत ईज़िली बनेगा। तो यहाँ मैं ऊपर से थोड़ा थोड़ा करके दूध डाल रही हूँ और इसे मिक्स करते जा रही हूँ। अब बस ये जो मैंने ड्राई फ्रूट्स पीसा है उसको डाल लेंगे और थोड़ा सा मैंने इलायची पाउडर जो है उसको डाला था। तो बस ये देखिए ये रेडी हो चुका है, इसको मैं मिक्स कर रही हूँ और जहाँ भी मुझे थोड़ा गुठली जैसा लग रहा है उसको मैं प्रेस करके उसी में मिक्स कर ले रही हूँ। तो बस ये देखिए ये तैयार हो चुका है। अब यहाँ पे मैंने कढ़ाई चढ़ा ली है और उसमें थोड़ा सा ऑयल डाल लेंगे और टिश्यू पेपर से जो है उसको थोड़ा सा चिकना कर लेंगे।
अब बस इसमें थोड़ा सा और ऑयल डाल के और जो बैटर है उसको डाल देंगे। और कढ़ाई अगर थोड़ी गर्म है तो इसको डाल के जो है आँच को बिल्कुल धीमा रखेंगे, क्योंकि सिंघाड़े का आटा जो है बहुत जल्दी जलता है, बहुत जल्दी नीचे से पकड़ लेता है। तो बस आँच को थोड़े टाइम धीमा रखना है और फिर जो है हल्का सा मीडियम करना है। तो जब मैं वॉइस डाल रही हूँ तब मेरे बच्चे शोर करने लग रहे, कितना भी मना कर रही हूँ मान ही नहीं रहे, तो मुझे भूल जा रहा है क्या बोलना है। तो यहाँ पे मैंने जो है डाल दिया है और आँच को धीमा रखना है। और जब ये एक तरफ से अच्छे से हो जाए तो चम्मच की हेल्प से साइड से उठा के देख लेना है कि ये पलटने लायक हो गया है कि नहीं हो गया है। बस इसे पलटने में ही थोड़ी सी मेहनत लगेगी, तो बस इसे पलट लेना है। अब बस इसके बाद ये बहुत ईज़िली बनेगा। तो यहाँ पे जो मैंने कढ़ाई ली थी ना, ये बीच में थोड़ा सा उठा हुआ है, तो इसके वजह से किनारे से तो निकल जा रहा था, बीच में पकड़ ले रहा था। तो आप कोई एक बराबर, जैसे कोई तवा हो या कोई बराबर सपाट बर्तन हो, उसमें अगर आप बनाएंगे तो ये बहुत ही ईज़िली बन जाएगा। तो ये देखिए, बस ये मैंने दोनों ओर से इसे सेक लेना है। तो बस ये देखिए, ये हो चुका है। और मुझे कई बार रोक रोक के आवाज़ डालना पड़ रहा है। तो ये देखिए, ये रेडी हो चुका है। अब बस इसी तरीके से सब बना लेंगे। तो मैं यहाँ पे एक और बना के दिखा रही हूँ। तो बस यहाँ पे मैंने पहले थोड़ा सा ऑयल डाला है और फिर इस बैटर को डाला है। आँच को बिल्कुल धीमा कर देंगे। अब ये देखिए, ये फूल भी रहा है, तो इसको साइड से मैं ऐसे निकाल के देख ले रही हूँ। और ये बीच में चिपक रहा था तो मैंने कढ़ाई को तिरछा करके उसके अंदर ऑयल डाल दिया। तो ये देखिए कितना ईज़िली निकल गया। अब बस इसे भी दोनों ओर से सेक लेना है। जब एक तरफ से पलट लेते हैं तो फिर दूसरी तरफ से ये बहुत ईज़िली पलट जाता है, बिल्कुल नहीं चिपकता है। तो बस ये देखिए, ये भी हो चुका है। और मैं कितना भी समझा रही हूँ ना, मेरे बच्चे बिल्कुल नहीं मान रहे हैं, चिल्ला ही रहे हैं। तो बस ये रेडी हो चुका है, ये देखिए। और ये बहुत ही टेस्टी लगता है और बहुत ही अच्छा लगता है। तो आप लोग ज़रूर से इसे ट्राई कीजिएगा। व्रत में भी बना सकते हैं या ऐसे भी आप जब भी मीठा खाने का मन हो तो इसे ऐसे भी बनाया जा सकता है। तो अगर आप लोग को ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ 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 लाइक कीजिएगा, साथ ही शेयर भी कीजिएगा और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब भी कीजिएगा। Thank you, take care, bye bye.